आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एकदम नए नाश्ते की रेसिपी। ये नाश्ता बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आने वाला है। आज के इस नाश्ते को बनाने में हमने बहुत कम मसालों का यूज़ किया है, फिर भी ये नाश्ता इतना टेस्टी बनेगा कि सब आपकी तारीफ़ करेंगे। आप इस नाश्ते को बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं, तो आप चाहें तो इसे एक बार में ज़्यादा सा बनाकर रख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से इस नाश्ते को बनाना हम शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवानी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivansh Kitchen में। सबसे पहले हम लेंगे एक कप चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो घर में जो चावल यूज़ होते हैं उन्हें अच्छे से धोकर सुखा लेंगे। उसके बाद हम मिक्सी में चलाकर चावल का आटा तैयार कर लेंगे। वैसे तो मार्केट में चावल का आटा बहुत आसानी से मिल जाता है। अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ कप के करीब पानी। पहले हम यहाँ पर डेढ़ कप पानी लेंगे और उसे चावल में अच्छे से मिला लेंगे। इसका एक घोल तैयार करेंगे। चावल का आटे में पानी ज़्यादा लगता है, इसलिए हम यहाँ पर जितना चावल लेंगे उससे डबल पानी डालेंगे। लेकिन पहले हम इसका डेढ़ गुना पानी डालेंगे, फिर मिलाकर देखेंगे। अगर आवश्यकता होगी तो आधा कप पानी हम और डालेंगे। यहाँ पर बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है तो मैं यहाँ पर आधा कप पानी और डाल रही हूँ। तो टोटल मैंने यहाँ पर एक कप चावल के आटे के लिए दो कप पानी यूज़ किया है। पानी थोड़ा सा कम या ज़्यादा हो सकता है। आपको बस इतना ध्यान रखना है कि जो बैटर हम तैयार कर रहे हैं वो थोड़ा सा पतला ही रहना चाहिए, क्योंकि बाद में हमें इसे पकाना भी है। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब रेड चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चम्मच के करीब चाट मसाला और स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ली है, दो बड़े चम्मच बारीक कटे हुए टमाटर, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई प्याज। इसी के साथ मैंने एक छोटी सी गाजर को ग्रेट करके ले लिया है। तो हमें यहाँ पर जो भी सब्जियाँ लेनी है वो सभी बारीक कटी हुई होनी चाहिए। आप यहाँ पर अपनी पसंद के हिसाब से सब्जियों को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन सब्जियों के डालने से हमारा बैटर काफ़ी कलरफुल हो गया है। अब इसे अच्छे से हम मिला लेंगे जिससे कि ये आपस में अच्छे से मिल जाएं। तो हमारा बैटर एकदम तैयार है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। अब गैस ऑन करेंगे और उसके ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे। इसमें हम डालेंगे एक बड़े चम्मच के करीब ऑयल। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और एक छोटा चम्मच सफ़ेद तिल। यहाँ पर तिल डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप इसे ज़रूर डालें, अगर नहीं है तो सिर्फ जीरे के साथ भी इसे बना सकते हैं। अब इस तरीके से हम एक दो बार इसे चला देंगे और जैसे ही इनका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे जो बैटर हमने अभी तैयार किया था उसे। तो अब पूरा का पूरा बैटर हम कढ़ाई में डाल देंगे। अब गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। आपने देखा कि इस नाश्ते को तैयार करने में मैंने मसालों का यूज़ बहुत कम किया है, लेकिन कम मसालों के साथ भी ये नाश्ता इतना टेस्टी बनेगा कि आप सभी को ये बहुत पसंद आएगा।
अब जैसे जैसे आप इसे चलाते जाएंगे आप देखेंगे कि ये एकदम से गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। हम इसे लगातार चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक ये एक डो की तरह ना दिखने लग जाए। इसको पकने में तीन से चार मिनट का ही टाइम लगेगा। इस तरीके से जब हम इसे तीन चार मिनट के लिए पका लेंगे तो उससे हमारा चावल का आटा और सब्जियां दोनों ही अच्छे से पककर तैयार हो जाएंगी। इस नाश्ते को बनाने में एक मेहनत भी कम लगती है और टाइम भी कम लगता है और इसे एक बार बनाने के बाद हम हफ्तों तक खा सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर तीन से चार मिनट ही हुए हैं और हमारे नाश्ते के लिए डो एकदम तैयार है। जब हम इसे इस तरीके से पलट रहे हैं तो ये कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो यहाँ पर नाश्ते का डो लगकर तैयार है। अब गैस को बंद कर देंगे और इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे कढ़ाई से एक थाल में निकाल लिया है और इसे ठंडा करना है तो इस तरीके से पलटते हुए हम इसे ठंडा कर लेंगे। हमें इसे ठंडा करना है लेकिन पूरी तरीके से इसे ठंडा नहीं करना है, हल्का सा गुनगुना ये रहना चाहिए, तभी इससे अच्छे से नाश्ता तैयार होगा। अब हम इससे नाश्ता तैयार करेंगे तो उसके लिए हम पहले हाथों पर ऑयल लगा लेंगे जिससे कि ये डो चिपके नहीं। अब थोड़ा सा डो लेंगे और उसे हाथों पर इस तरीके से घुमाते हुए चिकना करेंगे और इसे एक टिक्की की शेप देंगे। आप इसे अपनी मनचाही शेप दे सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे एक टिक्की की शेप दे रही हूँ तो इस तरीके से घुमाते हुए चिकना करेंगे और ये देखिए यहाँ पर हमने अच्छे से इसे चिकना कर लिया है। तो ये एकदम तैयार है। अभी इसे हम साइड में रखेंगे। अब इसी तरीके से हम फिर से डो लेंगे और हाथों पर एक सा करते हुए उसे चिकना करेंगे। इसे भी हम टिक्की की शेप देंगे। तो आप इसमें से छोटे बड़े जैसे भी पीस बनाना चाहते हैं वैसे बना सकते हैं। अगर आपको इस नाश्ते को स्टोर करना है तो इस तरीके से हम इसकी टिक्कियाँ बना लेंगे और इसे एयर टाइट डिब्बे में डालकर फ्रीज़र में स्टोर करेंगे। तो इसी तरीके से हम बाकी का सारा नाश्ता तैयार कर लेंगे। इस तरीके से हमने सभी पीस तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पर मैंने टिक्की को कोट करने के लिए कॉर्नफ्लेक्स को मिक्सी में चलाकर इसका एक दरदरा पाउडर बना लिया है। आप इसकी जगह ब्रेड को भी मिक्सी में चलाकर ले सकते हैं। अब जो हमने नाश्ता बनाकर तैयार किया था उसे इसके ऊपर रखेंगे और इस तरीके से सब तरफ से इसे कोट कर देंगे। इससे हमारा नाश्ता सिकने के बाद काफ़ी क्रिस्पी बनेगा। तो लीजिए, ये एकदम तैयार है। अभी इसे साइड में रखेंगे और इसी तरीके से बाकी के सभी नाश्ते को कोट करके तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पर हमने सभी नाश्तों को अच्छे से कोट कर लिया है। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर ऑयल को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। अब एक एक करके नाश्ते को हम इसके अंदर डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और इसे हमें हाई फ्लेम पर ही सेकना है। जब तक ये एक साइड से हल्का सा सिक ना जाए तब तक हमें इसे चलाना नहीं है।
थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि इसका नीचे से कलर चेंज होने लगा है। जैसे ही आपको लगे कि नीचे से ही हल्का सा सिक गया है, आप एक एक करके पीसेस को पलट देंगे। अब पलटने के बाद हम इसे दूसरी साइड से भी सिकने देंगे। हमें इस नाश्ते को तब तक सेकना है जब तक ये दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। इस नाश्ते को सेकने में मुश्किल से पाँच मिनट का टाइम लगता है। और ये देखिए यहाँ पर ये दोनों साइड से अच्छे से सिक चुके हैं, एकदम क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें एक एक करके निकाल लेंगे। इसे कढ़ाई में से निकालते टाइम इस तरीके से साइड में एक दो सेकंड के लिए रखेंगे, जिससे कि इसका एक्स्ट्रा ऑयल इस कढ़ाई में ही रह जाएगा। और इसी तरीके से हम बाकी का बचा हुआ नाश्ता भी सेक कर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, चावल के आटे से बना एकदम कुरकुरा और चटपटा नाश्ता बनकर तैयार है। ये तो पक्का है कि इस नाश्ते को देखने के बाद इसे खाने का मन आपका ज़रूर करेगा। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी इस नाश्ते को बेहद पसंद करेंगे। और इस नाश्ते को बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं है, तो हर कोई इसे आसानी से बना सकता है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। इसी के साथ अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.